Hello friends,
Welcome back to Darpan Boutique.
तो कैसे हैं आप सभी?
आज हम आपको बताने वाले हैं एक angrakha पैटर्न डिज़ाइनर टाइप की फ्रॉक,
जिसकी स्लीव्स रहेंगी बलून वाली और उसमें फ्रिल भी रहेगी।
आप लोग वैसे भी बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहे थे और कमेंट कर करके पूछ रहे थे कि angrakha पैटर्न वाली फ्रॉक आजकल बहुत ज़्यादा चल रही है, तो आप लोग बनाना सिखाइए, तो हमने कहा आपको सिखा देते हैं।
तो चलिए करते हैं कटिंग करना स्टार्ट।
स्टार्ट।
इस फ्रॉक को बनाने के लिए हमने फैब्रिक लिया है, लंबाई में ये हमने चार मीटर कपड़ा लिया है और इसकी जो विड्थ है वो 44 इंच की है। ट्राउज़र में से कुछ फैब्रिक बचा हुआ है, हमने एक मीटर फैब्रिक अलग कर लिया है। इसमें से निकालेंगे हम चोली और स्लीव्स। तो कपड़े को डबल कर लेंगे किनारी से किनारी मिलाकर और इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। ये हमारा फोर फोल्ड हो गया। अब हम लगाएंगे शोल्डर के निशान। ये हमने कपड़े को सीधा करने का मार्क कर लिया है। बैक साइड का गला हमारा छोटा है इसलिए शोल्डर हम डाउन करेंगे, तो हमने एक इंच शोल्डर को डाउन कर लिया है। शोल्डर हमारे चौदह इंच के हैं तो उसका आधा हम सात पर निशान लगा लेंगे। आर्महोल्स हमारे साढ़े छः इंच के हैं। अब यहाँ से इंची टेप रखेंगे तो चोली की जो लंबाई है वो हमारी तेरह इंच है, चौदह इंच पर निशान लगा लेंगे। आधा इंच सिलाई में यहाँ दब जाएगा और आधा इंच ऊपर दब जाएगा। अब हम फिटिंग के निशान लगा लेंगे। सीने की फिटिंग हमारी चौंतीस इंच है, तीन इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो सैंतीस हो जाएगी, सैंतीस का चौथा भाग करेंगे तो सवा नौ इंच आएगा। सवा नौ इंच पर निशान लगा लेंगे, नौ और दो पॉइंट। कमर की फिटिंग हमारी उनतीस इंच की है, तीन इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो बत्तीस हो जाएगी, बत्तीस का चौथा भाग करेंगे तो आठ इंच आएगा, आठ पर निशान लगा लेंगे। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, इससे इसको मिला लेंगे और यहाँ पर दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। यहाँ पर एक सीधी लाइन खींचेंगे, आर्महोल्स का शेप ड्रॉ करेंगे और यहाँ से यहाँ तक की लंबाई रखी है हमने एक इंच। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। यहाँ पर एक कट लगा लेंगे और एक कट हमें यहाँ पर लगाना है कमर की फिटिंग के पास। एक कट हमें यहाँ सेंटर पे लगाना है। अब इन दोनों पार्ट्स को अलग-अलग कर लेंगे, बैक पार्ट इसमें से हटा देंगे, फ्रंट पार्ट को वापस से जमा कर रख लेंगे। अब इसकी आर्महोल्स में एक इंच और अंदर से गहराई करेंगे, देखिए कुछ इस टाइप से। अब हम करेंगे नेक की कटिंग। गले की विड्थ रखेंगे हम पौने तीन इंच और गले की लंबाई रखेंगे हम सात इंच। सात पर मार्क कर लेंगे। अब हमें वी गला बनाना है इसलिए स्केल से यहाँ पर ऐसा तिरछा निशान लगाएंगे। अब इसी निशान पर से कटिंग कर लेंगे। फ्रंट साइड का नेक कटिंग हो गया है, इसको साइड में कर लेंगे। बैक साइड का पार्ट ले लिया है हमने। इसकी भी गले की विड्थ हम पौने तीन इंच रखेंगे, गले की लंबाई हम तीन इंच रखेंगे और नीचे भी पौने तीन इंच गले की विड्थ रखेंगे। लाइन खींच के बॉक्स बना लेंगे, इसमें गोल गला ड्रॉ कर लेंगे। अब इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे।
फ्रंट और बैक साइड के गले कटिंग हो गए हैं, इन दोनों को साइड में कर देंगे और अब ये जो कपड़ा बचा है इसको ले लेंगे। ये हमारा फोर पार्ट में रखा था, इसको डबल कर लेंगे। ये हमारा डबल हो गया है दोनों किनारे से किनारे मिलाकर। अब इसके बाद इसको एक बार और पलट लेंगे तो ये हमारा फोर पार्ट हो गया। इसमें से निकाल रहे हैं हम स्लीव्स, तो यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और हमारी जो स्लीव्स की लंबाई है वो ग्यारह इंच की है, तो बारह इंच पर निशान लगा लेंगे। आधा इंच सिलाई में हमारा यहाँ दबेगा और आधा इंच हमारा ऊपर दबेगा। लेकिन हमें इसमें एक पट्टी अलग से ज्वाइन करना है, वो रहेगी हमारी डेढ़ इंच की, तो इसमें से डेढ़ इंच फैब्रिक माइनस कर लेंगे। ये देखिए, तो साढ़े दस इंच पर हमने ये निशान लगा लिया है। अब यहाँ कॉर्नर पर आ जाएंगे और यहाँ से लगाएंगे हम साढ़े तीन इंच पर निशान। साढ़े तीन इंच हमने स्लीव्स को डाउन कर लिया है। अब यहाँ से स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच लेंगे और यहाँ से थोड़ा सा तिरछा करके थोड़ा सा कपड़ा कम कर लेंगे। अब इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे। स्लीव्स की कटिंग हमारी हो गई है। अब हम कट्स लगा लेते हैं। एक कट हमें सेंटर पे लगाना है, एक कट हमें यहाँ से यहाँ पर लगाना है चार इंच की दूरी पर। स्लीव्स को हमने साइड में कर दिया है। अब ले लेंगे हम अपना जो बाकी का कपड़ा बचा हुआ है वो। इस कपड़े को खोलकर सिंगल कर लिया है। इसको यहाँ से डबल में फोल्ड कर लेंगे। इसमें से निकाल रहे हैं हम नीचे का घेर। चोली की लंबाई हमारी तेरह इंच है, इसलिए हमने इंची टेप को ऊपर तेरह इंच बाहर निकाल दिया है। अब हमारी फ्रॉक की फुल लंबाई पैंतालीस इंच है, दो इंच हम इसमें प्लस कर लेंगे तो सैंतालीस इंच हो जाएगा। डेढ़ इंच हमारा यहाँ नीचे फोल्ड हो जाएगा और आधे इंच यहाँ हमारा चुन्नटों में दब जाएगा, इसलिए हमने दो इंच का फैब्रिक को बढ़ाकर रख लिया है। अब इंची टेप को वापस ले लेंगे यहाँ पर और इसको ना नाप कर देख लेंगे। ये हमारी चौंतीस इंच की है, इस साइड से भी हमको चौंतीस इंच पर निशान लगाना है। अब यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच लेंगे, इसी निशान पर से कटिंग कर देंगे। ये हमारे घेर का एक पार्ट निकल गया है। इस फैब्रिक में से जितना भी घेर निकल सक, जितने भी पार्ट निकलेंगे हम उतने निकाल लेते हैं। इसको आगे बढ़ाकर रख लेंगे घड़ी बनाकर। इस कपड़े को हमने डबल फोल्ड करके रख लिया है। इसमें से हमारे दो पार्ट और निकल जाएंगे तो इनको भी कटिंग कर लेते हैं। और ये इस साइड से हमारा बंद है तो इसको भी काट कर खोल देंगे। तो ये हमारे तीन पार्ट कटिंग हो गए हैं, दो ये और एक हमने पहले कटिंग कर लिया था। इनको अभी साइड में कर लेंगे और ये जो फैब्रिक बचा हुआ है इसको ले लेंगे। इसको यहाँ से एक बार और फोल्ड कर लेंगे। अब हम अपनी चोली लेंगे। चोली का फ्रंट पार्ट ले लिया है हमने, इसके ऊपर रखेंगे और इसी के बराबरी से कटिंग कर देंगे। इसी के बराबरी से हमने इसकी कटिंग कर ली है। ये हमारा कटिंग हो गया है। इनको अभी साइड में कर लेंगे। ये वाला फैब्रिक लेंगे, इसको यहाँ से ऐसे खोल लेंगे। बड़ा वाला स्केल लेना है और जहाँ से हमारा गला कटिंग है यहीं से ऐसे रखना है, बिल्कुल निशान के बराबर, बिल्कुल गले के बराबरी से ऐसा तिरछे में एक निशान लगा लेना है। ये निशान लगाने के बाद इसी निशान पर से कटिंग कर लेना है।
ये हमारा कटिंग हुआ है, इस वाले को साइड में कर लेंगे और ये बड़ा वाला लेंगे। इसके बाद हमें ये चोली ले लेना है जो हमने अभी कटिंग की थी वही, इसको खोल लेना है। ये हमारी डबल में है। अब ये वाला फैब्रिक लेंगे, इसके ऊपर रख लेंगे और बराबरी से रख लेंगे। अब इसी की बराबरी से कटिंग कर लेना है। ये हमारा कटिंग हो गया है। अब देखिए कैसे आएगा। ये वाले जो दो हैं ये तो हमारे इस साइड आ जाएंगे और ये वाला जो फैब्रिक है ये हमारा इस तरफ आएगा और ये यहाँ पर ऐसे नीचे चला जाएगा। अब हमें यहाँ के लिए एक और फैब्रिक चाहिए था तो ये इसमें से ले लेंगे ये वाला, इसको रखेंगे इसके ऊपर और यहाँ पर थोड़ा सा फैब्रिक कम है तो यहाँ पर हम एक जॉइंट लगा लेंगे इसी में से, क्योंकि ये जो बचे हुए हैं ये वेस्ट ही हैं, ये किसी काम के नहीं है। तो इसमें से एक फैब्रिक लेंगे, इस तरफ ऐसे तिरछे में रख लेंगे और इसको यहाँ पर ऐसे जोड़ लेंगे। जब ये, ये फैब्रिक हमारा यहाँ पर जुड़ जाएगा तो ये ऐसे करके आ जाएंगे हमारे। ये देखिए कुछ इस टाइप से ये डिज़ाइन आ जाएगी। जब प्रीति इसकी स्टिचिंग करेगी तो आपको बता देगी। अगर आपके पास फैब्रिक थोड़ा ज़्यादा है तो जैसे हमने इसको तिरछे में कटिंग कर किया है तीन पार्ट का, वैसे ही आपको चार पार्ट कटिंग करना पड़ेंगे और आपका एकदम सही बन जाएगा। जैसे हमने ये तीन ले लिए थे तो ये दो हमारे इस तरफ आ गए, एक हमने इस तरफ रख लिया, तो ऐसे ही हमको दो इस तरफ रखना थे, दो इस तरफ रखना थे, तो हमारा सही बनता। अभी इसको साइड में कर लेंगे, पर हमारे पास कपड़ा कम था इसलिए हमको ये जॉइंट वाला निकालना पड़ा। ये ले लिया हमने ट्राउजर का फैब्रिक, ये हमारा डबल में रखा हुआ है। ऐसे में हमें चार चार इंच चौड़ी दो पट्टियां निकालना है लंबी लंबी। ये पट्टियां हमने निकाल ली हैं। इस वाले फैब्रिक को अभी साइड में कर देंगे। ये पट्टी हमारी चार इंच की है, हमें तैयार डेढ़ इंच की चाहिए, तो इसको यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे, ये हमारी पट्टी डबल में लगेगी। आधे इंच हमारी यहाँ पर सिलाई में दब जाएगी और यहाँ से यहाँ तक हमारी डेढ़ इंच की तैयार बनकर आ जाएगी। इस वाली पट्टी को अभी हम साइड में कर देंगे। अब ये जो फैब्रिक बचा है इसको ले लेंगे। हमें दो दो इंच की दो पट्टियां और निकालना है। ये दो पट्टियां भी हमारी निकल गई हैं। अब ये दो पट्टियां हमारी लगेगी कहाँ, देखिए यहाँ पर एक पट्टी लगेगी हमारी यहाँ बीच में। जब ये फोल्ड हो जाएगी तो ये एक इंच की बचेगी, दोनों साइड से फोल्ड हो जाएगी तो एक इंच की पट्टी हमारी यहाँ पर लगेगी डिज़ाइन के तौर पे। और ये जो हमने चार इंच वाली पट्टी कटिंग की थी, ये वाली पट्टी हमारी यहाँ नीचे साइड लगेगी यहाँ पर, और इसमें बीच में इलास्टिक भी डलेगी। तो इसको डालना कैसे है वो आपको प्रीति समझा देगी कैसे डालना है। अभी हमारी स्लीव्स की कटिंग कंप्लीट हो गई है। स्लीव्स की कटिंग के साथ ही हमारी पूरी फ्रॉक की कटिंग कंप्लीट हो गई है। ये रहा हमारा घेर, ये रही हमारी फ्रंट साइड की चोली, और ये रही हमारी बैक साइड की चोली, और ये रही हमारी स्लीव्स की पट्टी, और ये रही हमारी स्लीव्स। पूरी फ्रॉक कटिंग हो गई है। और अगर आपको ये फ्रॉक की कटिंग पसंद आई है और समझ आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हमारी प्रीति आपको इसकी स्टिचिंग बताएगी।
चलिए फ्रेंड्स, करते हैं अंगरखा पैटर्न वाली फ्रॉक की स्टिचिंग करना स्टार्ट। तो सबसे पहले ये जो हमारी अंगरखा वाली चोली है इसी को बनाएंगे। तो इसमें से हमें दो पार्ट लेना है। ये देखिए, ये हमने दो ले लिए। तो ये जो हमारी चोली है इसमें सबसे पहले हम ये जो कली हमने कट की थी इसको यहाँ पर ज्वाइन कर लेंगे। इसके बाद इनको करेंगे हम उल्टा यहाँ से।
उल्टा करके यहाँ से सिलाई लगा देंगे और इसके बीच में हम ये जो हमने डोरी बना के रेडी करी है इसको यहाँ पर फंसा देंगे। ये देखिए यहाँ पर फंसा देंगे इसको। और ऐसे ही हमें इसमें भी करना है, इसको करना है सीधा और इस इसके ऊपर रख लेंगे हम ये वाली चोली और यहाँ से लेके यहाँ तक इसको भी सिलाई लगा देंगे। ये हमारे चार फैब्रिक थे, दो ये वाले और दो ये वाले, तो इनको हमने दो दो के पैर में सिलाई लगा दी है। अब इसको हमें यहाँ से लेना है और इसको पलट देना है। तो इस वाले फैब्रिक को हम अंदर साइड करने वाले हैं, तो इसका मार्जिन हम इसी वाले फैब्रिक साइड करेंगे और इसके ऊपर लगाएंगे बूट की सिलाई। ये सिलाई लगाने के बाद इसको हम पलट देंगे, इसके ऊपर पॉइंट की सिलाई लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, पॉइंट की सिलाई लगाने के बाद ये डोरी हमारी इस साइड आ गई है। हमने इस वाले पार्ट में डोरी लगाई है कि इस साइड चली जाए, और ये जो जॉइंट था ना हमारा, जो कली, ये हमारी अंदर साइड आ गई है, ये हमारा ऊपर साइड आ जाएगा। अब जैसे हमने इसको रेडी किया है ऐसे ही हम इसको भी रेडी कर लेंगे यहाँ से सिलाई लगाकर। इसी के जैसे हमने इसको भी रेडी कर दिया है और इसमें हमने इसको यहाँ से सिलाई लगाकर अटैच भी कर दिया है एक दूसरे से। अब इसको रेडी करने के बाद हमें ये बैक पार्ट लेना है और बैक पार्ट को खोल के रख लेना है। ये हमने इसको खोल के रख दिया। इसमें से हम ये वाला पार्ट उठाएंगे, इसके ऊपर रख देंगे बराबरी से। ये कट से कट मिला देना है हमें। ये देखिए दोनों कट्स मिल गए, इस तरह से रख देना है। इसके बाद हमें ये वाला पार्ट लेना है और इसके ऊपर रख देना है। इसमें भी हमें कट्स से कट्स मिलाकर रखना है। इसको हमने रख दिया। इसके बाद ये ऊपर वाले एक पार्ट को इसमें से हटाएंगे। ये देखिए अब हम पिंस लेंगे और पिंस यहाँ पर लगा देंगे और इसको अटैच करेंगे। ये ऊपर वाले दोनों पार्ट पकड़ लेना है और इस तरह से इसमें पिन लगा देना है। ये हमने लगा दी। अब हम इसको हटा देंगे। हटाने के बाद यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे में हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए ये जो पीछे वाला पोर्शन है ना, ये एक्स्ट्रा है, यहाँ से हम सिलाई लगा लेंगे इसमें। यहाँ पर इसमें हमने सिलाई लगा दी है। अब इसको हम पलट देंगे। हमने इसमें सिलाई इसलिए लगाई ताकि यहाँ से तो ऐसा दिखेगा कि ये यहाँ से अंगरखा पैटर्न पर यहाँ से खुलेगा नहीं, तो खुलेगा नहीं तो यहाँ से दिखेगा भी नहीं, नहीं तो क्या थोड़ा सा ऐसा झुकते ना तो ये दोनों अलग अलग हो जाते, तो इसीलिए हमने इसको ऐसे सिल दिया है। अब इसमें यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको भी अटैच कर देंगे, जैसे हमने इसको कर लिया था। यहाँ से लेके यहाँ तक कच्ची सिलाई लगाकर इस पार्ट को दोनों को आपस में अटैच कर दिया है। अब ये दूसरी वाली हम डोरी लेंगे और इस वाली नीचे वाली चोली में थोड़े से दूर से रख लेंगे इसको और यहीं से इसमें सिलाई लगा देंगे।
तो डोरी लगने के साथ ही फ्रंट वाली चोली तो हो गई हमारी रेडी। अब हम इसको कर देंगे साइड में और बैक वाली ले लेंगे। तो बैक वाली के गले के नाप से हमने कट कर ली है पट्टी, इसको लेना है और इसको यहाँ बाहर साइड से पतला पतला फोल्ड कर लेना है। पट्टी को बाहर साइड से पतला पतला फोल्ड करने के बाद इसके ऊपर हमें यहाँ पर रख देना है और यहाँ से लेके यहाँ तक एक सेंटीमीटर दबाकर सिलाई लगा देंगे। अब हम इसमें लगाएंगे कट्स। कट्स लगाने के बाद इस पट्टी को यहाँ इस साइड फोल्ड करना है, इस साइड पलट देना है और इसके ऊपर लगाना है सिलाई। बैक पार्ट हो गया हमारा रेडी। अब इसको हमें सीधे करके रखना है और फ्रंट वाली चोली लेना है और इसके ऊपर रख देना है उल्टा करके। यहाँ से इसको मिलाएंगे शोल्डर के पास से, इसके ऊपर पट्टी को पलट देंगे बैक वाली को, पक्की सिलाई लगाकर शोल्डर को अटैच करेंगे। इसी के जैसे हमने इस वाले शोल्डर को भी अटैच कर दिया है। अब इसको हम यहाँ से खोल देंगे। खोलने के बाद इस पट्टी को पीछे साइड पलट देंगे और यहाँ से कच्ची सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। पट्टी पे सिलाई लगाने के बाद अब हम इसको कर लेंगे सीधा और अब हम इसमें लगाना है स्लीव्स। तो स्लीव्स रेडी कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये हमारी पट्टी है ना, इसमें से एक पट्टी ले लेंगे और इस वाली में से भी एक पट्टी ले लेंगे और इसमें से भी एक स्लीव्स लेंगे और इसको खोल के कर लेंगे सिंगल। सिंगल करने के बाद ये वाली जो पट्टी है हम इसको ले लेंगे और इसको सीधा लेना है, हमें सीधा लेना है और यहाँ से डबल कर देना है और यहाँ से रखना है इसको और डबल में यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। सिलाई लगाकर इसको कर दिया हमने अटैच। अब जैसा हमारी ये पट्टी रखी हुई है यहीं से हम इसके बराबरी से एक निशान लगा लेंगे। अब ये जो हमने निशान लगाया है यहाँ से इसको पलट देंगे। दूसरी वाली जो पट्टी कट की थी दो इंच वाली, इसको लेंगे, यहाँ से फोल्ड करेंगे और यहाँ से रखेंगे इसको और यहाँ से इस पर सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ से भी इसको पलटना है और इसके ऊपर सिलाई लगाकर पट्टी बनाते जाना है। पट्टी लगने के बाद ये जो हमने नीचे वाली पट्टी लगाई है इसका मार्जिन हमें पट्टी के साइड करना है, इस वाली साइड, और इस तरह से नाखून लगा देना है। इसके बाद इसको पलट के कर लेंगे हम उल्टा और लास्टिक ले लेंगे हम आधे इंच वाली और इसको हम यहाँ से रख लेंगे ये कट के पास से और यहीं से पक्की सिलाई कर दी। अब पूरी इसको ताकत से खींच देना है पूरी। ये जो मार्जिन है इसको हम पट्टी की साइड करते जा रहे हैं और यहाँ पर लास्टिक लगाते जा रहे हैं। अब हम इसमें एक सिलाई और लगा देंगे।
स्लीव्स की नीचे की फ्रिल तो हो गई हमारी रेडी। ये देखिए अब हम इसको बनाएंगे ऊपर साइड से चुन्नटें। इसमें ये जो दीदी ने चार इंच पर कट लगाया था, यहीं से हमें इसमें गैदर्स बनाना स्टार्ट करना है, छोटी छोटी बनाना है। दूसरा वाला कट है यहाँ तक एंड कर देना है इनको। यहाँ की गैदर्स बनाने के बाद इसको हम शोल्डर से मेज़र करके देख लेते हैं। तो यहीं से हम लगाना इसमें स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए इसमें एकदम फिक्स आ रही है। इसको यहाँ पर सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे और इसी की जैसे हमने इस वाली स्लीव्स को भी रेडी कर लिया है, इसको हम इस साइड अटैच कर देंगे। डबल सिलाई लगाकर दोनों स्लीव्स को हमने अटैच कर दिया है हमारी डिजाइनर वाली balloon sleeves को। तो स्लीव्स लगाने के बाद अब हम इसको यहाँ से पलट देंगे और पलटने के बाद ये जो कट है हमारा, ये वाला कट और ये चोली का इस साइड वाला कट, इन दोनों कट्स को मिला देंगे। यहाँ इस वाले कट को भी मिलाएंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक स्लीव्स की फिटिंग भी कर देंगे। एक साइड की फिटिंग हमें इसमें करना है, दूसरी साइड की अभी नहीं करना है। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसकी कर दी हमने फिटिंग और नीचे का अपना घेर ले लेते हैं। इसके हमने तीन पार्ट कटिंग किए थे, तो इनको यहाँ से खोल देना है। खोलने के बाद इन दो को हटाएंगे, यहाँ से एक को खोल के सिंगल करके रखेंगे, दूसरे वाले को इसके ऊपर रख देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे और इस वाले को फिर यहाँ पर लाएंगे खोल के और इस वाले में इस वाले पार्ट को अटैच कर देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर, यहाँ से सिलाई लगाकर अटैच कर दिया है और इसकी बना ली हमने एक लंबी पट्टी, मतलब लंबा घेर। अब यहाँ एक कॉर्नर से ले लेंगे और कमर के नाप से इसमें चुन्नटी बनाकर रेडी करेंगे इसको। तो हम इसमें बनाएंगे हाफ हाफ इंच की प्लेट्स, मतलब आधे आधे इंच की चुन बनाना है हमें इसमें। चुन्नटी बना के इसको कर लिया हमने रेडी। अब हम इसको कर लेते हैं मेज़र, फिक्स बनी है या नहीं बनी है। ये हमने अपने घेर को रख लिया है। अब यहाँ से हम इसको मेज़र करेंगे। तो ये देखिए कट के पास से कर लेंगे हम। ये देखिए दूसरे कट के पास एकदम फिक्स आ रहा है ये। वाह, एक बार में ही बिल्कुल सही बन गया। आप लोग भी ऐसे बनाइएगा, आधा पहले मेज़र कर लीजिए ताकि आपका भी एकदम सही बन जाए। तो अब इसको हम यहीं से ऐसे पलट देंगे। घेर अभी हमारा सीधा रखा हुआ है और इसको हम यहाँ से उल्टा करके रख लेंगे। ये जो यहाँ से किनारी है ना, किनारी को हम थोड़े से यहाँ से रखेंगे, ये कट को चुन्नटों के पास से रखेंगे और यहाँ से इसमें सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ से लेके पूरे यहाँ लास्ट तक इसमें सिलाई लगा देंगे। डबल सिलाई लगाकर चोली और घेर को हमने यहाँ पर अटैच कर दिया है। और ये देखिए फिटिंग के पास आपको इस तरह से फोल्ड करना है, ये पूरा यहाँ से दबाना नहीं है, इस तरह से तिरछा फोल्ड कर देना है। सीधे साइड से ये कुछ इस टाइप से आएगा। इन दोनों साइड को भी मिला देंगे। इस साइड भी हमने इसको मिला दिया है। इन दोनों कट्स को मिलाते हुए यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम, यहाँ से लेके सिलाई लगाते जाएंगे। इन कट्स को मिला के यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक इसकी हम फिटिंग कर देंगे। एक साइड की तो हमने पहले ही कर ली थी। डबल सिलाई लगाकर इस साइड की फिटिंग भी हमने कर दी है। अब हम नीचे वाले घेर को फोल्ड करेंगे डबल पलटी में, एक और ये दो, दो पलटी में हम पूरे घेर को फोल्ड कर देंगे। पूरा घेर हमने फोल्ड कर दिया है। तो इसी के साथ फ्रेंड्स बन चुकी है हमारी डिजाइनर वाली फ्रॉक, वो भी अंगरखा पैटर्न की। देखिए अंगरखा पैटर्न भी एकदम बढ़िया से आ गया है और यहाँ से ये पैक रहेगा और यहाँ से ऊपर से तो बिल्कुल समझ आएगा ही नहीं, लेकिन यहाँ से ये पैक हैगा तो इसकी वजह से आपको यहाँ से ऐसे दिखता है, क्योंकि ये, ये जो रहता है ना ऐसे थोड़ा झुकते हैं ना तो यहाँ से उठ जाता है तो दिखने लगता है। तो इसलिए मैंने आपको ये इस टाइप की ट्रिक बताई कि यहाँ से पैक भी रहेगा और ऊपर से पता ही नहीं चलेगा ये पैक है। ये देखिए इस टाइप से बढ़िया से आ गया है। स्लीव्स भी हमारी इतनी बढ़िया सी आ गई हैं। ये देखिए डिज़ाइनर वाली बलून वाली, और ये रही हमारी गैदर्स वाली बढ़िया मस्त सी बहुत सारे घेर की फ्रॉक, बहुत ही कम फैब्रिक में। तो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए कि आपको ये पूरी ड्रेस कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।